जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। तो फाइनली आज की डेट में IT degree diploma छात्रों के लिए एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया वैकेंसी के अंतर्गत, जैसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया, जो कि इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया था 28/10/2022 को जारी किया गया था, लेकिन इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आज की डेट में ये नोटिफिकेशन देखने को मिला। जिसे आप नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको किसके अंतर्गत ये नोटिफिकेशन जारी किया गया सारी जानकारी डिटेल्स में दी गई है, जिससे कि ये नोटिफिकेशन आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के अंतर्गत जारी किया गया, जिसमें IT degree diploma के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि ट्रेड की बात करें तो टोटल इसमें आपको 12 ट्रेड को मौका दिया जा रहा है। यदि आप इसमें फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें पहले नंबर पे आपको computer operator and programming assistant के अंतर्गत देखने को मिल जाता है। इसके बाद फीटर है और इलेक्ट्रीशियन है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक है और वायरमैन है और यहाँ पर आपको सुपेयर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर मैकेनिक डीजल अदर अदर यहाँ पर जो भी आपका ट्रेड है इसमें आप देख लीजिएगा, बहुत सारे ट्रेडों को यहाँ पर दिया गया है। टोटल यहाँ पर सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको जो सीट देखने को मिल जाती है डिवीजन वाइज यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जिस वर्कशॉप में आपका जितनी सीट खाली है उसके अंतर्गत देखने को मिल जाती है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका WCL के अंतर्गत ये आपका आ, अलग यहाँ पर वर्कशॉप है, ये आपका अलग वर्कशॉप है और ये आपका अलग वर्कशॉप है। तो यहाँ पर जो वर्कशॉप है जिसमें यहाँ पर जितनी सीट है उसके अंतर्गत यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको चुनने को मिलेगा कि आप किस वर्कशॉप में फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। तो नोटिफिकेशन को देखकर आप समझ जाइएगा, जिसमें ज़्यादातर यहाँ पर सीट होगी उसमें आप फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। नीचे आएंगे आप स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको इसके बारे में जानकारी और साथ ही साथ जो एड्रेस है जहाँ पर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी ये सारी जानकारी यहाँ पर एड्रेस सहित यहाँ पर दे दी गई है। जिससे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप एस्टेब्लिशमेंट में आपको सारे वर्कशॉप का यहाँ पर नाम दिया गया और जिसमें आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं उसका यहाँ पर लोकेशन और यहाँ पर दे दिया गया पिन नंबर सहित कि आप यहाँ पर पिन कोड के सहित भी आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं ये कहाँ पर पड़ता है और वहाँ पर व्यवस्था क्या होने वाली है। नीचे आएंगे तो क्वालिफिकेशन के साथ साथ यहाँ पर आपको ट्रेड भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि computer operator and programming assistant के अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई करें तो क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए। तो देखिए ITI in computer operator and programming assistant trade से आपका होना चाहिए और चाहे आप एनसीबीटी से आईटीआई किए या एससीवीटी से आईटीआई के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सेम कंडीशन आपका फीटर में भी देखने को मिल जाता है, फीटर ट्रेड से आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, एनसीबीटी या एससीवीटी से कोई मतलब नहीं है। नीचे आ जाएंगे साथियों तो इलेक्ट्रीशियन से आपका यहाँ पर है, इसके बाद यहाँ पर वेल्डर से, वायरमैन से, मैकेनिक डीजल से और मिशन बिल्डिंग कंस्ट्रक्टर के अंतर्गत है और ड्राफ्टमैन सिविल के अंतर्गत है। तो यहाँ पर जो ड्राफ्टमैन सिविल है इसमें डिप्लोमा के छात्र भी भर सकते हैं और आईटीआई के छात्र भी भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसी तरह यहाँ पर सारी जानकारी यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप दे दी गई है। इसके बाद यहाँ पर एक और ट्रेड आपको देखने को मिल जाता है जो कि सिक्योरिटी गार्ड के अंतर्गत यहाँ पर देख लीजिए, इस बॉक्स में सिक्योरिटी गार्ड के अंतर्गत है, इसमें टेन प्लस टू वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं या दसवीं पास भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर पूरी जानकारी कुछ अलग से यहाँ पर दी गई गाइडलाइन और यहाँ पर इसकी पूरी जानकारी, तो इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये बताया गया, यहाँ पर तीसरे नंबर पे देख लीजिए, the minimum age आपका जो होगा वो अठारह वर्ष होना चाहिए और जो उम्र आपका काउंट किया जाएगा वो बाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से काउंट किया जाएगा और अठारह से पच्चीस वर्ष आपकी उम्र होनी चाहिए। जिसमें छूट की बात करें तो एस सी वालों के लिए पाँच वर्ष की छूट है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर तीन साल की छूट रखी गई है। नीचे आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर नॉन एलिजिबिलिटी के अंतर्गत भी इन्होंने बहुत सारी जानकारी दे रखी है, इसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, वैसे यहाँ पर काम की चीज़ नहीं है। इसके बाद यहाँ पर बात करें कि ट्रेनिंग के दौरान आपको कितना पेमेंट दिया जाएगा, तो देखिए जो छात्र एक साल का आईटीआई का कोर्स किए उनको सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा और जो छात्र दो साल का आईटीआई का कोर्स किए हैं उनको यहाँ पर आठ हज़ार पचास रुपये दिया जाएगा और जो छात्र फ्रेशर कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर छः हज़ार पर मंथ दिया जाएगा ट्रेनिंग के दौरान। नीचे आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और जो फॉर्म का अप्लाई करेंगे छात्र उनको कितने यहाँ पर मंथ में ट्रेनिंग यहाँ पर दी जाएगी, तो बारह मंथ के अंदर आपको ट्रेनिंग जो है कंप्लीट करा दी जाएगी। नीचे आएंगे साथियों तो यहाँ पर एप्लीकेशन जो प्रोसेस है वो क्या होने वाला है, कैसे आप इसमें सिलेक्शन हो पाएंगे, तो ये आपका फॉर्म जो भरने से पहले मैं आपको बता दूं, आप इसको फॉर्म को अप्लाई करेंगे उससे पहले आपको क्या करना है, W W W apprenticeship India dot O R G की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। यदि आपको जानकारी नहीं कि मोबाइल के द्वारा कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जहाँ से आप मोबाइल से देखकर आसानी से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। मात्र आसान तरीका है, आप बस इसको वीडियो को देख लीजिएगा और आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें आपका जो होने वाला है केवल आपका जो होगा ये आपका मेरिट बेस होगा, इसमें आपका कोई भी किसी भी तरह का एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है। हाँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंतर्गत जो आपका स्किल टेस्ट कराया जा सकता है, जो कि यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो आईटीआई से रहेगा। यदि आप जिस ट्रेड से आईटीआई का फॉर्म अप्लाई करें उस ट्रेड से कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नीचे आप आएंगे साथियों तो फॉर्म भरने की तिथि इन्होंने जारी कर दी है कि ये जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऑनलाइन जो वेब एप्लीकेशन स्टेटस है ऑन किया गया उस सात ग्यारह दो हज़ार बाईस से आपका जारी कर दिया जाएगा। मतलब कहने का ये कि सात ग्यारह दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और last date for online web application जो होगा वो आपका बाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस, मतलब कि लास्ट डेट जो इस फॉर्म का रखा गया है वो बाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस रखा गया है। तो उससे पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा और कोई भी अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा।